तो दोस्तों, Pakistan को ऐसे ही दुनिया के सबसे गैर जिम्मेदार और लापरवाह देश नहीं कहा जाता। Pakistan के परमाणु हथियारों को लेके भी ऑलरेडी पूरा दुनिया के तरफ से बताया जा चुका है कि Pakistan कितना ज्यादा गैर जिम्मेदार पूर्ण देश है। इवन आशंका तो ये भी लगाया जा रहा था कि Pakistan जरूरत पड़ने पे अपने परमाणु हथियारों को बेच भी सकता है और इसके जरिए रेवेन्यू जनरेट करने का कोशिश भी कर सकता है। और दोस्तों, Pakistan का आर्थिक हालत जब खस्ता होते जा रहा है और, और Pakistan पूरा दुनिया में आइसोलेटेड हो जा रहा है, तो इससे बचने के लिए परमाणु हथियार का सहारा लेते हुए अब Pakistan अपने इन हथियारों को बेचने का तैयारी भी कर रहा है। मतलब दोस्तों, दुनिया की आशंका अब हकीकत का रूप लेने जा रहा है और Pakistan इन हथियारों को Turkey को बेचने का कर रहा है तैयारी। दोस्तों, जी न्यूज के एक रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan और Turkey के उच्च अधिकारियों के बीच में परमाणु हथियारों के टेक्नोलॉजी को लेकर हाल ही में एक बड़े बैठक हुआ और इसके बाद से परमाणु हथियारों के प्रोलिफरेशन को और मिसाइल टेक्नोलॉजी के प्रोलिफरेशन को लेकर पूरा दुनिया में चिंता बढ़ चुका है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बीते कुछ सालों से Turkey के प्रेसिडेंट एर्दोगान के तरफ से परमाणु टेक्नोलॉजी और मिसाइल टेक्नोलॉजी को हासिल करने का प्रयास किया जा रहा है। इवन एर्दोगान के तरफ से खुल के ये भी बयान दिया गया था कि Turkey को परमाणु हथियार बनाना चाहिए और उसके बाद से पूरा दुनिया को ये भी लग रहा था कि ऐसे ही पूरा दुनिया से अलग थलग करते हुए बिना मतलब का Turkey द्वारा Pakistan का समर्थन नहीं किया जा रहा है। इवन इस समर्थन के बदले अब Turkey के तरफ से Pakistan से मिसाइल टेक्नोलॉजी और परमाणु टेक्नोलॉजी हासिल करने का प्रयास किया जा रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अगर Turkey को Pakistan से ऐसे टेक्नोलॉजी हासिल होता है तो ये नॉर्थ अटलांटिक के देशों से शुरू करके मेडिटेरेनियन के देशों के लिए खतरा बन सकता है। जी न्यूज के रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल दिसंबर 22 और 23 के दरमियान Pakistan और Turkey के high level military delegation group के एक बैठक हुआ। ये बैठक को Pakistan के एक पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल के द्वारा हेड किया जा रहा था, जबकि Turkey के डेलीगेशन का हेड Turkey के प्रेजेंट आर्मी के एक जनरल थे। दोस्तों, इस बैठक में दोनों देशों के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन और डिफेंस टेक्नोलॉजी को लेके जहां पे बातचीत हुआ है, वहीं पे Pakistan से परमाणु टेक्नोलॉजी को हासिल करने को लेकर भी Turkey के तरफ से बातचीत किया गया। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के तरफ से भी अपने नया ड्रोन पॉलिसी का जिक्र करते हुए बताया गया था कि अब Pakistan Turkey और चाइना दोनों देशों से ही मदद लेते हुए अपने देश में ड्रोनों का निर्माण करेगा। और दोस्तों, माना जा रहा है कि यही मीटिंग के दरमियान दोनों देशों के बीच में शायद इस ड्रोन टेक्नोलॉजी के ऊपर भी डिस्कस हुआ था। Turkey द्वारा जहां पे अब Pakistan के अंदर अपने हथियारों के निर्माण करने का बात कहा जा रहा है, खास करके टर्किश एविएशन इंडस्ट्री के बनाया हुए कुछ हेलीकॉप्टर और अनमैन एरियल व्हीकल को लेकर बात किया जा रहा है, तो वहीं पे Pakistan से इसके बदले में परमाणु हथियार और हथियार से रिलेटेड इक्विपमेंट साथ साथ इसके डिलीवरी प्लेटफॉर्म जैसे कि मिसाइल और बॉम्ब्स को भी हासिल करने का प्रयास किया जा सकता है। इवन अगर देखें तो इसके पीछे भी चाइना का एक बहुत बड़ा हाथ है। आप सब लोगों को पता ही होगा कि Pakistan का जो परमाणु टेक्नोलॉजी है वो असल में चाइना का ही टेक्नोलॉजी है, जो चाइना द्वारा Pakistan को भारत को थ्रेट करने के लिए दिया गया था। इवन Pakistan के अंदर परमाणु हथियारों को दागने के लिए जितना भी मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाता है वो सभी के सभी चाइनीज मिसाइल है और उसे Pakistan द्वारा खाली अपने कलर में रंग के ही इस्तेमाल किया जाता है। और हाल ही में चाइना के ऐसे ही समर्थन के कुछ बड़े सबूत भारत के हाथ में भी लगा है, जैसे कि पिछले साल चाइना के कुछ ऑटोक्लेव को इंडिया द्वारा सीज किया गया।
जो असल में कॉमर्शियल जहाजों में भर के चाइना से Pakistan के पोर्ट कासिम तक भेजा जा रहा था, पर गुजरात में इसे पकड़ लिया गया और इसे सीज कर दिया गया। दोस्तों, ऐसे ऑटोक्लेव का इस्तेमाल मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए किया जाता है और माना जा रहा है कि चाइना द्वारा इसे प्रोलिफरेशन करते हुए Pakistan के हवाले किया जा रहा था। संभावित ऐसे ही टेक्नोलॉजी Pakistan Turkey को देने के लिए भी तैयारी कर रहा है ताकि Turkey से कुछ हथियार या फिर उधार लिया जा सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।